आज हम करेंगे अपने चैप्टर नंबर 8 का जो टॉपिक नंबर है 8.11 जो कहें डॉपलर एफेक्ट जॉन डॉपलर ने स्टुडेंट्स जॉँन डॉपलर ने अबसर्व किया कि जो डिस्संस स्टार्ज है उनकी जो लाउट जो फी इमिटिंग लाउट जो थी उन में जो डिस्स अबसर्फ को तो तो उसने अबसर्फ किया कि युछ अबसर्फ रहती। जो light emitting हो रही है जो light आ रही है उसमें जो colors जो हैं जो arise हो रहा है कुछ red shift दे रहा है कुछ blue shift दे रहा है actually यह है क्या चीज़ और उसके लावा जो था जो था उसमें observe किया कि जो light जो distance star से आती है और वही light source जो है जो अगर हम laboratories के अंदर जो देखते हैं अपनी जो lab होती है साइंस की lab होती है अगर हम उसी source से जो light लेते हैं उसकी frequency में frequency of source at laboratory and frequency of star light तो इन दोनों frequency में जो था उसने एक डिफ्रेंट जो था वह काउंट किया तो सेम सोर्स है हमारे पास सेम सोर्स ओफ लाइट है एक सोर्स जो है हमारे पास अर्थ के उपर है लैब के अंदर दूसरा सोर्स जो हमारे बडिसंस टार्स है जो millions and millions miles away from the earth इन दोनों की जो frequency सी इन में उसने डिफ्रेंस अब्सर्व किया उसने देखा कि यह डिफ्रेंस क्यों आ रहा है अपने इसी observation की बेस के उपर उसने एक जो था अपना ला एक प्रिंसिपल जो था उसने वो रिप्रिजेंड किया जिसको हम नाम देते हैं डोपलर फेक्ट का तो डोपलर फेक्ट एक्चली है क्या डोपलर फेक्ट हमारे पास apparent change आता है frequency के अंदर उसने कहा कि यह जो दोनों frequency थी हमारे पास एक frequency उस source of light की जो अर्थ के उपर उसने अब्सर्व किया यानि के लैब के अंदर और दूसरा source of light जो के distance star जो था उससे जो light आ रहे थी उसकी frequency जो थी उसको मज़ियर करने के बाद और जो source of light जो at earth यानि के लैब के अंदर था उसकी frequency को देखा उसने दोनों में difference आ रहा थ था तो उसने वहां पर conclude किया कि जो frequency में difference आ रहा है वह actually due to the relative motion of the distance star and the earth है यानि के two bodies के तर्म्यान जो relative motion के वज़ा से frequency में जो apparent change आता है उसे हम नाम देते हैं Doppler effect का Doppler effect is the apparent change in the frequencies apparent change in the frequency due to the relative motion between between source and observer जोन डॉपलर ने कहा कि जो frequency में apparent change आता है actually it is due to the relative motion between the source and observer तो उसने conclude किया कि जो frequency में difference आएगा चाहे हो हमारी इलेक्ट्रो मगनेटिक वेव्स हैं चाहे हमारे पास वो mechanical वेव्स हैं उनमें जो difference आएगा हमारे पास वो क्या होगा वो आएगा रेलिटिव मोशन की वज़ा से जो frequency में चेंज आना है में वो किस वज़ा से रेलिटिव मोशन बिट्वीन दा सोर्स एंड अब्जर्वर जरो क्या दा करता रेलिटिव मुजर् सामी और इंड ख्ला हुआएगा है